हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं The Victor poem के question and answer English class 6। तो आइए स्टार्ट करते हैं इसको। सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है कि अकॉर्डिंग टू द पोएट, यानी कवि के हिसाब से, what happens if you think you dare not, यानी क्या होता या क्या होगा अगर आप कोई भी काम करने की कोशिश नहीं करते हो, ठीक है। तो इसका आंसर है if you don't dare to do something you don't do it. अगर आप किसी भी काम को करने की कोशिश नहीं करते हो या आपका मन नहीं लगता है तो उस काम को बिल्कुल भी आप नहीं कर पाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन सेकेंड है अकॉर्डिंग टू द पोएट, यानी कवि के अनुसार, what happens when you think you can, यानी कवि के अनुसार क्या है, अगर आप सोचते हो, ठीक है, कि आप किसी भी काम को कर सकते हो तब क्या होगा। तो इसका आंसर है according to the poet when you believe you can win something. अगर आप ऐसा बिलीव करते हैं, अपने आप में विश्वास रखते हैं कि हाँ मैं इस काम को कर लूँगा, तो आप बिल्कुल भी उस काम को कर सकते हो, ठीक है। You succeed at the winning it, और आप उसमें सक्सेस भी हो जाएंगे और उस काम में आप, आपको जीत भी हासिल हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें वो है what does it almost a cinch, यानी it almost किंच का मतलब यहाँ पे क्या है। क्वेश्चन थर्ड का जो आंसर है वो है it is certain to happen in this context if you think you can't win you will definitely not win. यानी इसमें बताया गया कि अगर आप अपने मन में सोच लेते हैं या दिमाग में ठान लेते हैं कि शायद मैं इस काम को नहीं कर पाऊंगा तो वही होता है, ठीक है, आप उस काम को कभी भी नहीं कर पाते हो। क्वेश्चन फोर की बात करें अगर यहाँ पर तो वो है what is necessary ingredient for you to win the prize, यानी हमारे अंदर क्या क्या चीज़ें रिक्वायरमेंट है किसी भी प्राइज को जीतने के लिए। तो क्वेश्चन फोर का जो आंसर है वो यहाँ पर है believing in yourself is a necessary ingredient for you to win the prize, यानी अपने आप में भरोसा रखना, ठीक है, ये सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है या इंग्रेडिएंट है किसी भी प्राइज को जीतने के लिए या किसी भी चीज़ में आगे बढ़ने के लिए। अगर आपके पास कॉन्फिडेंस नहीं है या आप अपने आप में भरोसा नहीं कर पाते हो तो आप कभी भी लाइफ में आगे बिल्कुल भी नहीं बढ़ पाओगे, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की, how many times in the poem is word you used, यानी जो यू है वो कितनी बार इस पोएम में यूज किया गया है। Why do you think the poet is using this word so frequently, यानी जो पोएट है यानी कवि हैं वो बार बार इस वर्ड को क्यों यूज कर रहे हैं। तो क्वेश्चन फिफ्थ का जो आंसर है वो यहाँ पर है, वो कह रहे हैं कि यू का जो इस्तेमाल है वो 18 टाइम्स हुआ है, ठीक है, 18 बार हुआ इस पोएम में। The poet has use it so many, यानी जो इट है वो भी क्या कर रहा है, कई बार यूज कर रहा है, इसको यू को यूज कर रहा है, ठीक है। Because he wants to emphasize that it is only you You can only who can help yourself achieve your goals, यानी यू का मतलब है कि ओनली you, सिर्फ आप ही हैं जो कि अपनी तकदीर को बदल सकते हैं, ना ही कोई बदलने आएगा, ना ही कोई आपको आपके साथ रहेगा, ठीक है। सिर्फ आप ही हैं जो अपने आप को बदल सकते हैं और अपने आप को आगे ले जा सकते हैं और लाइफ में सक्सेस हो सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए जो इस पोएम में यू का जो वर्ड है वो 18 बार यूज किया गया है। अब बात करते हैं क्वेश्चन 6 की, ठीक है। वो है find all the positive and negative words, यानी इस पोएम में हमें पॉजिटिव वर्ड, वर्ड यहाँ पे लिखने हैं, ठीक है, और निगेटिव वर्ड इस वाले कॉलम में लिखने हैं, ठीक है, and write them in the correct column, ठीक है। जैसा कि यहाँ पर आंसर इसका 6 का, यहाँ पर है पॉजिटिव, जो भी पॉजिटिव वर्ड है, ठीक है, वो यहाँ पर लिखा गया है। जैसे कि पहला पॉजिटिव है be sure of yourself, यानी अपने आप में क्या करना चाहिए, श्योर होना चाहिए कि हम, हाँ हम इस काम में जरूर सफल होंगे। निगेटिव क्या है, डेयर नॉट, यानी किसी भी काम को ना करना। दूसरा है success begin with the follows will, ठीक है, एंड सेकेंड निगेटिव है डोंट। थर्ड जो पॉजिटिव वो है थिंक हाई टू रीच, यानी हमें बड़ा सोचना चाहिए, और कांट जो है वो निगेटिव है। जो पॉजिटिव है be sure of yourself, and negative जो है वंट है, लूज है, लॉस्ट है और आउट क्लास है, ठीक है। तो इस तरह से आप कॉलम बना के पॉजिटिव वाले वर्ड को और निगेटिव वाले वर्ड को दोनों कॉलम में डिवाइड करके आप लिख सकते हो। अब बात करते हैं क्वेश्चन 7 की, थिंक एंड आंसर की। वो यहाँ पर है what does the poet mean by following lines, यानी इस लाइन में के मतलब क्या है। Life battles don't always go to the stronger और फास्टर मैन, यानी इस जो ये जो लाइन है, ठीक है, इसका मतलब क्या है। तो क्वेश्चन 7 के जो आंसर है वो यहाँ पर है the poet means that it is not always that strongest और fastest people do not always overcome life's hurdles, यानी अगर कोई इंसान है, ठीक है, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है या काफ़ी तेज़ है किसी काम में, तो ऐसा नहीं है कि वो हर एक सिचुएशंस को हैंडल कर पाएगा, ठीक है। Only those who believe in themselves and their own capabilities win, ठीक है, यानी वही इंसान लाइफ में सफल होते हैं या वही इंसान हर एक सिचुएशंस को कंट्रोल कर पाते हैं जो अपने आप में क्या करते हैं, बिलीव रखते हैं और अपने कैपेबिलिटीज़ को जानते हैं, अपनी क्षमताओं को जानते हैं, वही इंसान अपने लाइफ में जीतते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 की अगर बात करें तो यहाँ पर है, ठीक है, what happens when someone does not believe they can achieve a target, how does it affect their performance। अगर कोई इंसान है वो अपने मन में सोचता है या दिमाग में सोचता है और वो अपने आप में बिलीव नहीं कर पाता है, वो सोचता है कि मैं इस काम को नहीं कर पाऊँगा, तो ये चीज़ें किस तरह से उसको अफेक्ट करती है उसके परफॉर्मेंस पे। तो क्वेश्चन 8 का जो आंसर है वो यहाँ पर है, when someone does not believe they can achieve a target they usually do not achieve it. अगर कोई इंसान सोचता है, ठीक है, या निगेटिव सोचता है, वो सोचता है कि नहीं मैं ये तो काम नहीं कर पाऊँगा, ये मेरे बस की बात नहीं है, तो वो क्या होता है उस काम में फेल हो जाता है, ठीक है। ये तो, ये तो हंड्रेड परसेंट, अ, क्या है, श्योर है, वो फेल हो जाएगा, ठीक है। What one's belief affect their performance, as the poet also mentions, it is all in the state, state of mind. यानी ये जो सारी चीज़ें हैं वो क्या है, स्टेट ऑफ माइंड, यानी हमारे दिमाग के सोचने पर निर्भर करता है। अगर हम पॉजिटिव सोचते हैं कि हाँ हम इस काम में सक्सेस होंगे तो आप जरूर हो जाएंगे। अगर आप निगेटिव सोचते हो कि नहीं इस काम को नहीं हम कर पाएंगे तो आप बिल्कुल उस काम को नहीं कर पाओगे और उसमें फेल हो जाओगे, ठीक है, ऐसा है यहाँ पर। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की, ठीक है, and last, think about the time when you or someone you know faced a difficult situation. यानी इसके बारे में, यानी जो भी डिफिकल्टीज आपके लाइफ में आई है उसके बारे में क्या करना है, यहाँ पर मेंशन करना है, ठीक है, और इसके बारे में लिखना है कि आप उस, अ, सिचुएशंस को किस तरह से हैंडल करते हो, तो जो डिफिकल्टीज आपके लाइफ में आई रह-, रहती है आप उस डिफिकल्टीज को किस तरह से हैंडल करते हो। तो क्वेश्चन नाइन का जो आंसर है वो यहाँ पर है, माय फ्रेंड्स, यहाँ बता रहा है, ठीक है, माय फ्रेंड्स डांस डिलीवरी, कह रहा है कि जो मेरे फ्रेंड हैं वो काफ़ी अच्छा दो, अ, डांस करते थे, ठीक है। She had to participate in the state level, उसे स्टेट लेवल में क्या करना चाहिए, लड़की है कोई, ठीक है, वो डांस करती थी बहुत अच्छा और वो स्टेट लेवल में पार्टिसिपेट करना चाहती थी, ठीक है, डांस प्रोग्राम में। और उसका जो डांस प्रोग्राम था बेसिकली तीन वीक क्या था बाकी था, ठीक है, और जैसे ही तीन वीक बाकी था उसका क्या होता है, प्रैक्टिस करते करते जो उसका एंकल होता है, उसका पैर जो होता है वो उसमें मोच आ जाती है, ठीक है। बट क्या होता है वो उसके पैर में मोच आने के बाद वो क्या होती है, शांत स्वभाव से रहती है और अपने आप में भरोसा करती है, बिलीव करती है, शी कुड स्टिल पार्टिसिपेट। वो भरोसा करती है कि हाँ मेरे पैर में मोच आ गए, इससे कोई मतलब नहीं, मैं क्या करूँगी, मुझे करना है किसी भी हाल में पार्टिसिपेट करना है स्टेट लेवल डांस प्रोग्राम में, ठीक है। तो वो क्या करती है, वो सा-, वो डॉक्टर के जितने भी इंस्ट्रक्शंस दिए रहते हैं डॉक्टर के, आपको ये करना है ये नहीं करना है, तो वो क्या करती है सबको फॉलो करती है और रेस्ट करती है, और इसके बाद से क्या होता है जल्द ही वो ठीक हो जाती है। और जब ठीक हो जाती है तो वो क्या करती है अपने प्रोग्राम में वो अच्छा परफॉर्मेंस करती है। तो ऐसा है कि मतलब कभी हमारे साथ निगेटिव चीज़ें हो जाती हैं तो ऐसा नहीं कि हम लोग निगेटिव ही हो जाएं, ठीक है, हमें पॉजिटिव वे में सोचना पड़ेगा। ओके, सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा please like and subscribe my channel. Thank you so much.